नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मटर का सेवन हमें क्यों करना चाहिए, मटर किस तरीके से हमारे लिए बेहद फ़ायदेमंद औषधि है। मटर का सेवन अगर आप नहीं करते होंगे तब भी करने लगेंगे और ज़रूर करना चाहिए मटर का सेवन। ऐसा क्यों कह रहे हैं हम, इस वीडियो को अंत तक देखेंगे तो पता चलेगा। ये कोलेस्ट्रॉल से लेकर के आपके शरीर के अन्य कई बीमारियों को दूर करने में भी मदद करने वाला है, तो इसलिए वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा। ये फुल इन्फॉर्मेशन फुल आपके लिए वीडियो होने वाली है। और वीडियो को लाइक कर दीजिए, मुझे बेहद खुशी होती है जब आप वीडियो को लाइक करते हैं। तो आप देख रहे हैं jiwan jine ki kla चैनल। आइए जानते हैं मटर खाने के 10 बेहतरीन स्वास्थ्य लाभों को। 10 वो बातें आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर क्यों हमें मटर का सेवन करना चाहिए। मटर खाने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि ये कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है और आपको मोटापे के साथ-साथ कई अन्य बीमारियों से बचाता है। ये ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जिससे कि आपको हार्ट अटैक होने का खतरा कम हो जाता है। और दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों की जो जान जाती है वो इसी बीमारी से जाती है, यानी कि हार्ट अटैक से। चूँकि ये शरीर में और रक्त में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है, इसीलिए इसके सेवन से दिल की बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। प्रतिदिन हरी मटर का सेवन करना आपके दिल को स्वस्थ रखने में सहायक होगा। आकार में भले ही मटर छोटा होता है, लेकिन ये कैंसर जैसी घातक और बड़ी से बड़ी बीमारी का भी छुटकारा कर देता है, यानी कि सफाया कर देता है, दूर कर देता है आपसे। तो इसलिए भी इसका सेवन करना चाहिए। इससे नियमित रूप से खाने से कैंसर की बीमारी का खतरा कम होता है, खासतौर से पेट के कैंसर से ये आपको बचाता है। मटर के दाने फाइबर से भरपूर होते हैं, जो कि आपको ऊर्जावान बनाए रखते हैं। हरी मटर को नियमित रूप से खाने से आप लंबे समय तक जवां बने रहते हैं और बढ़ती उम्र का असर भी आपकी स्किन पर जल्दी दिखाई नहीं देता है, यानी कि आप खूबसूरत और लंबे समय तक जवां दिखते हैं। जो गर्भवती माताएं बहनें होती हैं उनके लिए हरी मटर काफ़ी फायदेमंद होती है। ये गर्भवती महिला के साथ साथ भ्रूण को भी पर्याप्त पोषण देता है। इसके अलावा सामान्य महिलाओं में महावरी की समस्याओं से छुटकारा दिलाने में मटर बेहद ही सहायक औषधि के रूप में करता है कार्य, यानी कि महिलाओं के लिए रामबाण औषधि है हरी मटर। हरी मटर में प्रोटीन के साथ ही विटामिन की भरपूर मात्रा होती है, जो कि हड्डियों की बीमारी, खासतौर से ऑस्टियोपोरोसिस, जिसमें कि हड्डियां बेहद कमज़ोर हो जाती हैं, आसानी से टूट जाती हैं, इससे बचाने में सहायक होता है। इसलिए भी माताओं बहनें के लिए ये रामबाण औषधि है, यानी कि मटर का सेवन महिलाओं को जरूर करना चाहिए। अगर आप चेहरे पर झाइयों से परेशान हैं तो मटर के पेस्ट को चेहरे पर लगा करके आधे घंटे के बाद चेहरे को धो लीजिए। प्रतिदिन इस प्रयोग को कीजिए। अन्य दिनों में मटर के आटे का प्रयोग आप कर सकते हैं, जैसे कि सर्दियों में तो आपको मटर मिल जाएगी हरी, उसी का सेवन कीजिए। लेकिन अन्य दिनों में आपको नहीं मिलेगा तो आप मटर का आटा बना लीजिए, रख लीजिए, उसका सेवन किया कीजिए। आप चाहें तो फेस पर लगा भी सकते हैं, उसको फायदा करेगा। मटर के दानों का दरदरा पेस्ट त्वचा के लिए काफ़ी बेहतरीन स्क्रबर की तरह से कार्य करता है।
इससे आपकी त्वचा को पोषण मिलेगा और चेहरा आपका बेदाग होने लगेगा और चेहरे की चमक बढ़ जाएगी। यदि आपको लगता है कि आप रोजाना की छोटी-छोटी चीज़ें याद नहीं रख पाते हैं तो हरी मटर का नियमित रूप से सेवन कीजिए, ये आपकी स्मरण शक्ति को बढ़ाने में मदद करता है। तो इसलिए भी बेबी के लिए भी अच्छा होता है, बच्चों के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है, स्मरण शक्ति को तेज करता है और बड़ों के लिए भी। शरीर के किसी भी स्थान पर अगर जल जाए आपकी स्किन तो उस स्थिति में मटर के दानों का महीन लेप बनाइए और वहां पर चढ़ा दीजिए, आराम मिलता है। ये जले हुए स्थान पर ठंडक प्रदान करने के साथ ही घाव को बढ़ने नहीं देता है और आसानी से आपके घाव को ठीक करने में मदद करता है। तो इसीलिए घर में सर्दियों के मौसम में खास करके कम से कम मटर ज़रूर लाइए। हरी मटर कमाल की औषधि है, ये आप सभी के लिए बेहद फ़ायदेमंद सिद्ध होती है। तो उम्मीद है कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसे ही कौन से और फल या सब्जी के बारे में आप सभी जानना चाहते हैं या औषधि के बारे में जानना चाहते हैं, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए। या फिर या फिर कौन सी बीमारी के बारे में जानना चाहते हैं या किस बीमारी में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए ये जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कीजिए, हम उस पर आपके लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो को इतना ही रखते हैं। ऐसी ही नई वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखा आपने इसलिए दिल से धन्यवाद।